नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज बात करते हैं कि अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को आकर्षित करना चाहते हैं जिस व्यक्ति को आप पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, जो आपसे बिल्कुल भी आकर्षित नहीं है, जो आपका बिल्कुल भी दीवाना नहीं है, तो आप उसे अपनी ओर आकर्षित कैसे कर सकते हैं। ये एक ऐसा उपाय है जिसको करने से वह व्यक्ति भी आपसे अट्रैक्ट होगा, वह व्यक्ति भी आपका दीवाना होगा, आपसे आकर्षित होगा, जिस जो व्यक्ति आप पर ध्यान तक नहीं देता, जो व्यक्ति आपके बारे में सोचता तक नहीं है, आपसे आकर्षित नहीं है, आपसे अट्रैक्ट नहीं है, वह व्यक्ति भी आपकी ओर ध्यान देना शुरू कर देगा, आपसे आकर्षित होगा, आपका दीवाना होगा। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं? हमेशा ये चीज जो है आपने अपने पास रखनी है। ये एक ऐसी चीज है जिससे कि लोग जो हैं वो आपकी तरफ खींचे चले आएंगे, आपसे आकर्षित होंगे। इसके साथ साथ इस चीज को अपने पास रखने से आपको भगवान विष्णु का और माँ लक्ष्मी का और ब्रह्मा जी, इन तीनों देवताओं, देवी देवताओं का आशीर्वाद भरपूर मात्रा में मिलेगा, क्योंकि ये जो चीज है ये इन ये इन तीनों देवी देवताओं की प्रिय चीज है। तो ये जो चीज है अगर आप इसे अपने पास रखते हैं तो ना केवल ये आपकी आकर्षण शक्ति को बढ़ाता है, बल्कि इन तीनों देवी देवताओं का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त करवाता है। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है। इसके साथ साथ ये चीज को रखने से आपकी खूबसूरती बढ़ती है, आपका आकर्षण बढ़ता है। जो भी व्यक्ति आपको देखता है आपकी तरफ मोहित हो जाता है, आपकी खूबसूरती में लीन हो जाता है। और खूबसूरती देखिए, आप अगर ऐसे सोचें कि मेरा रंग बहुत सांवला है या मैं खूबसूरत नहीं दिखती हूँ या मेरा रंग साफ नहीं है तो कोई मुझे खूबसूरत नहीं समझेगा। देखिए, खूबसूरती का अर्थ आप निकाल सकते हैं कि आपकी अंदरूनी खूबसूरती और आपकी बाहरी खूबसूरती, यानी कि आपकी बुद्धि भी बेहद तेज होगी, आपकी खूबसूरती भी तेज होगी, ओवरऑल पर्सनैलिटी बदलेगी, आपका attraction पावर बदलेगा, जिससे कि लोग आपसे प्रभावित होंगे, आपसे आकर्षित होंगे, आपके दीवाने हो जाएंगे। तो ये चीज़ रखने से आपको अपने आप में फर्क दिखने को दिखने लगेगा। आप चाहते हैं कि दूसरे आपसे आकर्षित हों, दूसरे आपके दीवाने हों, एकदम से आपको आ, आ, मतलब आपको पसंद करने लगे। तो जब यह ये चीज़ आप रखेंगे तो आपको पहला फर्क अपने आप में देखने को मिलेगा। आप नोट करेंगे कि मेरे में आप आकर्षण शक्ति बढ़ी है, मेरे में कुछ तो चेंज आया है, कि आप अपने आप को चाहने लगेंगे, आप अपने आप को फील करेंगे कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मेरे में पर्सनैलिटी चेंज हुई है, कुछ तो मेरे में बात आई है कि मैं बड़ी जल्दी लोगों को अट्रैक्ट कर पा रहा हूँ। आप खुद में ये चेंज देखेंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि लोग भी बड़ी जल्दी आपसे आकर्षित हो रहे हैं, आपके दीवाने हो रहे हैं। जिन लोगों पर आप, जो लोग आप पे इंटरेस्ट नहीं रखते थे, इग्नोर करते थे, उनको कोई भाव नहीं देते थे आपको, वह लोग भी मिनट में आपके दीवाने होंगे, आपसे आकर्षित हो जाएंगे, आपके पीछे पीछे आएंगे। तो क्या चीज आपने अपने पास रखनी है? शुक्रवार के दिन सुबह के समय आपने, हम कह सकते हैं कि कमल का फूल चांदी के रूप में, यानी कि चांदी का कमल का फूल आपने ये रखना है अपने पास। आप किसी सुनार के पास जा सकते हैं, उन्हें कह सकते हैं कि हमें चांदी में कमल का फूल बनवा कर दीजिए, वो बनवा देंगे आपको। लेकिन आप घर जिस मर्जी दिन ले आइए वैसे ही रख लीजिए अपने पास, लेकिन पहनना इसे सॉरी इसे अपने पास आपने शुक्रवार के दिन रखना है। और रखना कैसे है, आपने इसे कच्ची लस्सी कच्ची लस्सी से धो लेना है और इसके बाद इसे किसी सफ़ेद कपड़े में लपेट कर बिल्कुल छोटा सा, इतना सा आप बनवा सकते, जरूरी नहीं बहुत बड़ा बनाना है, छोटा सा कमल का फूल चांदी का वो बनवाना है और इसे सफेद कपड़े में बांध कर अपने वॉलेट में, अपने पर्स में अपने पास रखना है। जहां जहां पर भी आप जाएंगे वहां रख सकते हैं। और अगर आपको धन के रूप में, आपको आप धन से भी बहुत ज्यादा परेशान हैं या आपको धन भरपूर मात्रा में चाहिए तो आप कमल के फूल चांदी के रूप में बनाकर अपनी तिजोरी में भी रख सकते हैं। और आकर्षण बढ़ाने के लिए, अपनी सुंदरता बनाने के लिए, लोगों को इंप्रेस करने के लिए, प्रभाव डालने के लिए लोगों पर, लोग आपके पीछे पीछे आपके फैन बने, आपके दीवाने हो, तो इसके लिए अपने पास रखना है 24 घंटे, अपनी जेब में, अपने वॉलेट में, अपने पर्स में, इस तरीके से, चाहे लड़का है चाहे आप लड़की हैं, आप उसे अपने पास ही रखें। जब भी घर से बाहर जाए इसे अपने पास रखें, छोटा सा बनवाकर। और इसका जिक्र भी किसी से आपने नहीं करना है, इसका शोर नहीं मचाना है, ये चीज़ का ध्यान रखें। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।